So hey there everyone, good morning. तो आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे आईपैड टेन जनरेशन के बारे में। तो ये बेसिकली एक ऐसा डिजास्टर है, ये कब हुआ कैसे हुआ मुझे खुद भी पता नहीं। कल मैंने देखा कि टेक्निकल गुरुजी के यूट्यूब चैनल में एक नया वीडियो अपलोड हुआ है आईपैड टेन जनरेशन unboxing. तो मैंने सोचा कि भाई आईपैड नाइन जनरेशन ही लेटेस्ट था, टेन जेन कब लॉन्च हो गया। तो मैं फटाफट गया एप्पल इंडिया के वेबसाइट में और वहाँ पे जाके देखा कि जी हाँ, हंड्रेड परसेंट जेन्युइन न्यूज़ है कि आईपैड टेन जेन भी लॉन्च हो चुका है। तो इसे डिटेल में देखने के बाद मुझे पता चला क्यों भाई इसके बारे में इतना शोर शराबा नहीं है मार्केट में। तो खैर इसके बारे में इस वीडियो के अंदर बात करेंगे, reasons why you should not buy iPad ten generation. So guys देखिए, आईपैड्स तो काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी सारे अपग्रेड्स है, जो डिस्प्ले है वो भी मतलब जो बेजल्स है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो चुके हैं। अभी आईपैड मिनी जो कुछ टाइम पहले लॉन्च हुआ था उसके जैसा है या फिर ipad air जैसा है, आईपैड प्रो जैसा एग्जैक्टली नहीं बोलूँगा, बट स्टिल काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट है डिज़ाइन के अंदर। और पीछे की तरफ भी जो कलर्स वगैरह है वो काफ़ी अच्छे अच्छे लॉन्च हुए हैं। फोर न्यू कलर्स है जो काफ़ी यूनिक है और मतलब कूल स्टाइलिश वगैरह लगता है देखने में। और जो कॉर्नर्स है वो भी आईफोन टाइप का यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया एप्पल ने। बट यहाँ पे जो मेन प्रॉब्लम है वो आईपैड के अंदर नहीं है, वो ही इस आईपैड के प्राइस के अंदर। तो बस यही एक रीज़न है जिसके लिए मुझे नहीं लगता कि majority of the Indian audience इसको पसंद करेंगी, इसको परचेस करना मतलब प्रेफर करेंगी, क्योंकि यहाँ पे इसका जो प्राइसिंग है वो मैं आपको बोल दूँ फोर्टी फाइव थाउजेंड गाइस। मतलब बजट आईपैड हम इसको मानते थे, एंट्री लेवल आईपैड हम इसको मानते थे। अगर मैं एप्पल को बोल रहा हूँ कि अगर आपको इसको अपग्रेड करना ही है तो मतलब बजट आईपैड को ध्यान में रख के आप इसका price range below thirty five रख के आप इसको अपग्रेड कीजिए। आ, मतलब इतना ज़्यादा price hike, almost thirteen thousand fourteen thousand rupees इसका प्राइस हाइक हो चुका है। तो यहाँ पे इतना ज़्यादा प्राइस हाइक के अंदर हमको मिलता क्या है, हमको एक न्यू डिज़ाइन मिलता है, कम बेजल्स मिलते हैं। हमको नहीं चाहिए भाई कम बेजल्स, बेजल्स वैसा ही रखो, थोड़ा बहुत कम कर सकते थे अगर प्राइस को चेक में रख के आप कर सकते थे तो, तो वो एक अलग चीज़ थी। और यहाँ पे जो डिज़ाइन है वो पहला वाला डिज़ाइन वेल एंड गुड था, अगर थोड़ा बहुत ट्विक्स वगैरह करना था करिए, बट इतना ज़्यादा प्राइस हाइक भाई ये तो एक्सेप्टेबल नहीं है। यहाँ पे जो प्रोसेसर है वो पिछले वाले वेरिएंट में नाइन जेन में ए थर्टीन था, अभी ए फोर्टीन आया है आईपैड टेन जेन में। अगर हम फाइव थाउजेंड रुपीज़ और ऐड करें, अगर हम आईपैड मिनी को चूज़ करें तो वहाँ पे हमको ए फिफ्टीन मिलता है। तो भाई अगर हम मतलब fifty thousand rupees forty five thousand rupees spend करेंगे ही तो हम आईपैड मिनी को ही चूज़ करेंगे। हमको बजट आईपैड बजट आईपैड तो इसको हम और बोल नहीं सकते, हम क्या बोले इसको, सिर्फ आईपैड, हम आईपैड क्यों परचेस करें। तो यहाँ पे बस इसका नाम भी एप्पल ने छीन लिया है, जो हम बजट आईपैड बोल के इसको बोल पुकारते थे, अभी वो भी हम नहीं बोल सकते, हमको अभी बोलना पड़ेगा इसको सिर्फ आईपैड। तो खैर बस इस पूरा वीडियो का पॉइंट यही है कि इम्प्रूवमेंट अच्छे हैं, नो डाउट सभी को पसंद आएंगे, ऑब्वियसली एप्पल है, बट यहाँ पे जो प्राइस है वो मतलब ठीक है, हम मानते हैं कि एप्पल के प्रोडक्ट्स काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली होते हैं, बट बजट आईपैड को हम एक अलग नज़रिए से देखते थे कि ये एंड्रॉयड मतलब कोई भी एंड्रॉयड टैबलेट बजट आईपैड को टक्कर नहीं दे सकता in case of मतलब एग्रेसिव प्राइसिंग या फिर परफॉर्मेंस वगैरह। तो बस यहाँ पे अगर वेबसाइट में जाके आप चेक करें, आप चेक कर सकते हो वेबसाइट में जाके अगर आपने अभी तक चेक नहीं किया। आईपैड जो सबसे लोएस्ट प्राइस वाला बजट आईपैड है, <laughs> मतलब सिर्फ आईपैड है, वो फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ से स्टार्ट हो रहा है। शायद अमेजॉन फ्लिपकार्ट वगैरह के सेल में आपको forty two, forty, forty three में मिल जाए, बट क्या फ़ायदा, अबव फोर्टी थाउजेंड है जो कि ओवर प्राइस्ड है। उसके बाद आईपैड मिनी है जो कि फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ में एप्पल के वेबसाइट में अवेलेबल है। अगेन इसका भी प्राइसिंग सेल वगैरह में फोर्टी फाइव, फोर्टी सिक्स हो सकता है अमेजॉन फ्लिपकार्ट में। और बाकी तो है ही iPad air, iPad pro, वो तो आउट ऑफ my budget और maximum of the Indian audiences के बजट के बाहर ही होगा, तो यहाँ पे कोई सेंस नहीं बनता ऐसा आईपैड लाइनअप के बाद। तो अभी बस यही है, I think एक एरा का एंड हो चुका है, it's an end of an era. और बजट आईपैड को काफ़ी ज़्यादा मिस करेंगे। और अगर आईपैड नाइन जेन डिसकंटिन्यू हो गया तो आप समझ ही सकते हैं ये काफ़ी एक मतलब मेजर चीज़ होगी। तो देखते हैं आईपैड नाइन जेन जब तक है, मैं तो आपको यही रिकमेंड करूँगा कि काफ़ी बेहतरीन आईपैड है और आप इसको चार पाँच सात छः सात साल बाद भी आप ईजिली इसको यूज़ कर पाएंगे। तो बजट आईपैड को ही प्रेफर करें। अभी भी ये thirty thousand rupees twenty nine, thirty, thirty one, thirty two में ऐसे प्राइस रेंज में अवेलेबल हो रहा है। ए थर्टीन bionic processor और काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। और बस इसमें जो डिज़ाइन और डिस्प्ले है वो आपको थोड़ा ओल्ड स्कूल टाइप का मिलेगा, बस यही था। सो, बस दोस्तों यही था आज का पूरा वीडियो। और बस मैं ये जो नया इन्फॉर्मेशन है, नया आईपैड, इसको देख के मेरे आ, मतलब दिमाग में जो थॉट्स थे वो मैं आप सबके साथ इस वीडियो में शेयर करना चाहता था। I hope कि आपको एक मतलब पॉइंट ऑफ व्यू मिला होगा इस वीडियो को देखने के बाद। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ, और ऐसे टाइप के और वीडियोस देखने के लिए इस लेफ्ट और राइट वाले वीडियो के अंदर क्लिक करके भी आप चेकआउट कर सकते हैं। मिलता हूं मैं आप सबसे अगले वीडियो के अंदर। Take care guys.